नमस्ते दोस्तों, बेसिक इलेक्ट्रिकल चैनल में आप सबको स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बायोमेटालिक स्ट्रिप या बायोमेटालिक जो Washer रहता है, जो प्लेट रहता है, उसको क्यों यूज करते हैं। तो आप सब लोग को पता होगा इस तरह का बायोमेटालिक Washer, Bimetallic Plate को काट के बनाया हुआ Washer, स्क्वायर साइज का, राउंड शेप का, ये सब चीज़ हमारा इलेक्ट्रिकल का पावर सिस्टम में यूज होता है। आप बहुत सारे जगह में देखे होंगे, लेकिन इसके पीछे रीजन क्या है, चलिए इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो इसमें क्या होता है कि जो एरिया में हमारा कॉपर के साथ एल्यूमिनियम का कांटेक्ट होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉपर का बसबार लगा हुआ है और कॉपर के बसबार के साथ एल्यूमिनियम केबल हमको लगाना है। तो एल्यूमिनियम केबल हम लोग अगर डाल के लगा रहे हैं तो उसमें एल्यूमिनियम लग ही लगेगा। तो एल्यूमिनियम लग कॉपर बसबार के साथ जब टच होगा तो उसमें क्या होगा, आप सबने फिजिक्स में पढ़ा होगा, सभी साइंस में, तो आपको पता होगा कि कॉपर का जो हीटिंग कैपेसिटी है बहुत ज़्यादा है, एल्यूमिनियम का कम है। और उसके वजह से क्या होता है कि जब हीट होता है करंट फ्लो होने के वजह से, तो एल्यूमिनियम ज़्यादा फैलता है, मतलब जो एक्सपांड होता है, और कॉपर कम फैलता है, कम एक्सपांड होता है गर्मी के हिसाब से। तो एल्यूमिनियम जब कॉपर के साथ टच में रहता है तो दोनों हिस्सा जब गर्म होता है तो कॉपर फिक्स रहता है उसी के जगह में, लेकिन एल्यूमिनियम क्या होता है, फैल जाता है, मतलब एक्सपांड हो जाता है। तो उसी क्या के कारण क्या होता है कि जो नट बोल्टिंग हमारा लगता है वो लूज होने का चांस रहता है, उसमें जलने का चांस रहता है, उसमें ऑक्सीडेशन भी धीरे-धीरे होना शुरू हो जाता है। तो इसी वजह से क्या करना पड़ता है कि जब हम कॉपर और एल्यूमिनियम लगा रहे हैं तो उसके बीच में दोनों को मिला हुआ एक मटेरियल जो अलॉय जैसा बना हुआ रहता है, एक साइड उसका कॉपर रहता है, एक साइड उसका एल्यूमिनियम रहता है, तो उसी का एक अलॉय जैसा मिला हुआ एक मटेरियल रहता है जिसको काट के हम लोग इसी तरह का स्क्वायर साइज का, राउंड शेप का, जो भी शेप आपको चाहिए उसी तरह का बना के एल्यूमिनियम वाला एल्यूमिनियम हिस्सा में लगेगा और कॉपर वाला कॉपर हिस्से में लगेगा। तो इसको मिला के उसको बीच में इसको रख के हमारा नट बोल्टिंग टाइट कर देते हैं, तो ये बहुत दिन लास्टिंग करता है, हीट नहीं होता है, बहुत बढ़िया चलता है।
तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, जिससे हमको और अच्छे वीडियो बनाने में फ़ायदा हो। उसके साथ साथ आपको जो भी टॉपिक के बारे में जानकारी चाहिए वो भी आप बोल सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो कृपया उसे लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें ताकि सबका नॉलेज बढ़ सके। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।